Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। काफ़ी व्यूअर्स की डिमांड थी कि आप सूरत की स्पेशल Randeri aloo puri की रेसिपी शेयर करें। ये डिश सूरत के मोस्ट पॉपुलर स्ट्रीट फूड में से एक है। ज़्यादातर तो इसे नाश्ते में खाया जाता है, लेकिन सूरत के लोगों को ये इतनी पसंद है कि दिन भर में कभी भी उनको aloo puri ऑफ़र की जाए तो वो मना ही नहीं करेंगे। इस मज़ेदार डिश की रेसिपी बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। सबसे पहले हम aloo puri की पूरी बनाएंगे। तो हमने 250 ग्राम मैदा लिया है, इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अक्सर जब इस पूरी को हम घर पर बनाते हैं तो कुछ ज़्यादा ही क्रिस्पी या तो फिर सॉफ्ट हो जाती है, लेकिन हमारे बताए हुए तरीके से टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करते हुए जब आप इस पूरी को अपने घर पर बनाएंगे तो 100% परफेक्ट आपकी पूरी बनकर तैयार होगी। और इसमें हमने 2 टेबलस्पून तेल ऐड कर दिया। हाथों की मदद से मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका आटा लगाएंगे। इस आटे को हम ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखेंगे और ना ही ज़्यादा सख्त रखेंगे, मीडियम आटा लगाएंगे। आटा लगाने के लिए हमने 1 कप पानी लिया था, लेकिन हमने सिर्फ पौने कप यानी कि थ्री बाई फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब 1 टीस्पून जितना तेल हम इसकी सरफेस पर अप्लाई कर देंगे ताकि ये आटा ड्राई ना हो जाए, और इसे कवर करके हम 15 मिनट के लिए रखेंगे। अब aloo puri के लिए कोकम की चटनी बनाएंगे। तो हमने 50 ग्राम कोकम को पानी से 2 से 3 बार अच्छे से धो लिया और अब हम इसमें आधा कप पानी ऐड करके इसे 15 मिनट के लिए भिगो देंगे। कोकम को भिगोए हुए 15 मिनट हो चुकी है। अब हमने इसे जिस पानी में भिगोया है उसी पानी के साथ मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे 2 चुटकी नमक, 2 चुटकी लाल मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा और इसे मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया। अब हम इसमें 4 से 5 टेबलस्पून पानी और ऐड करेंगे और एक बार इसे फिर से ग्राइंड कर लेंगे।
हमने इस चटनी की कंसिस्टेंसी को कुछ ऐसा रखा है। अगर आप इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा पतला रखना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें। अब हम aloo puri के लिए हरी मिर्च की तीखी चटनी बनाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पर दस छोटी हरी मिर्च ली है। साथ ही में हमने लिया है आधे इंच का अदरक का टुकड़ा और पाँच लहसुन की कलियाँ और तीन टेबलस्पून हरा धनिया। इसमें थोड़ा सा पानी और दो चुटकी नमक ऐड करके मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो हमारी aloo puri की ग्रीन चटनी बनकर तैयार है। और अब हम बनाएंगे लाल मिर्च की चटनी। इसे आप लाल मिर्च की तरी भी कह सकते हैं। तो हमने दो टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसमें एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। देखिए, लाल मिर्च पाउडर आप गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही ऐड कीजिएगा, नहीं तो ये जल जाएगी। ये देखिए, हमने आटे को कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। अब हम इस आटे को हाथों की मदद से एक मिनट तक अच्छे से मसल लेंगे। अब हमने जो आटा लगाया है उसमें से हमने एक लोई बना ली और इसकी रोटी बेल लेंगे। इसे बेलने के लिए हमने सूखा आटा डस्ट नहीं किया। अगर ज़रूरत लगे तो आप रोलिंग सरफेस पर थोड़ा सा तेल अप्लाई कर सकते हैं। और जब हम इसमें से रोटी बना रहे हों तो बाकी का जो आटा है उसे हम किसी कपड़े से या तो फिर ढक्कन से कवर करके रखेंगे ताकि आटा ड्राई ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसे कितना पतला बेल कर तैयार किया है। अब हम किसी धार वाली कटोरी की मदद से इसे पूरी के शेप में कट कर लेंगे। हाथों की मदद से प्रेस करते हुए इस रोटी में से जितनी पूरी बन सकती है उतनी हम बनाएंगे। और इसी तरह बाकी के आटे में से पतली रोटी बेल कर हम उसमें से पूरियाँ कट कर लेंगे। अब ये जो ज़्यादा का आटा है इसे निकाल कर हम बाकी के आटे में ऐड कर लेंगे और इस साइज़ की हम इसकी पूरी बनाएंगे। अब हम जिस तेल में पूरी तलेंगे उसे हम ज़्यादा गर्म नहीं रखेंगे। मीडियम हॉट तेल में हम पूरी तलेंगे, यानी कि जब हम तेल में इस तरह आटे का छोटा सा टुकड़ा डालकर देखेंगे तो ये धीरे धीरे ऊपर आ रहा है। इसका मतलब है कि तेल जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं है और पूरी तलने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है।
और हमने जो तेल गरम करके रखा है उसमें हम पूरी ऐड करेंगे। पूरी ऐड करते वक्त और पूरी को फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे। यहाँ पर एक बात का ख़ास ध्यान रखिएगा कि हम इन पूरी को तेल में ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस डालने के साथ ही इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे और कुछ ही सेकंड्स में हम इनको तेल में से निकाल लेंगे। पूरियाँ अगर थोड़ी सी भी फूल रही है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, बस इस तरह से हम इनको कच्चा पक्का फ्राई करके तेल में से निकाल लेंगे। अब इसी तरह लो फ्लेम पर हम बाकी की पूरी को तेल में फ्राई करेंगे और तेल में डालने के बाद कुछ ही सेकंड्स में इसकी साइड्स को चेंज करके तुरंत इसको तेल में से निकाल लेंगे। पूरियाँ तलते जाएंगे और पेपर पर रखते जाएंगे और इसे दूसरे पेपर से कवर करके इस पर कुछ वज़न रखेंगे। ऐसा करने से पूरी जो है वो ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची नहीं होगी और ना ही ज़्यादा ऑयली रहेगी। और इसी तरह बाकी की पूरियाँ फ्राई करके इसमें ऐड करते जाएंगे और इसे दूसरे पेपर से कवर करके उस पर वज़न रखेंगे। Aloo puri की स्टफिंग के लिए रगड़ा बनाएंगे, इसलिए हमने 200 ग्राम सूखे मटर लिए हैं। ये आपको किसी भी किराने की दुकान में मिल जाएंगे। साथ ही में हमने तीन बड़ी साइज़ के आलू को बॉईल करके इसका छिलका निकाल लिया है और इन आलू को हम छोटे टुकड़ों में कट करेंगे। और हमने जो मटर लिए हैं इनको भी हमने पहले से बॉईल कर लिया है। तो दो से तीन बार पानी से धोने के बाद हमने इन मटर को पूरी रात के लिए पानी में भिगो दिया था और फिर इसे बॉईल करते वक्त हमने हाफ टी स्पून नमक और दो ग्लास पानी ऐड करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक बॉईल कर लिया। हमने कढ़ाई में तीन टेबलस्पून तेल अच्छे से गरम कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा और ऐड कर देंगे दो चुटकी हींग। साथ ही में ऐड कर देंगे एक टीस्पून अदरक, लहसुन और छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। कुछ देर तक हम इनको तेल में सोटे करेंगे और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पर इन मसालों को तेल में अच्छे से भून लेंगे। तो हमने सारे मसालों की तेल में अच्छे से भुनाई कर ली। इस स्टेज पर हम इसमें बॉईल किए हुए आलू ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने आलू को थोड़े छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और हमने जो मटर बॉईल करके रखे हैं वो भी इसमें ऐड कर देंगे।
एक गिलास पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें बॉईल किए हुए मटर और बॉईल किए हुए आलू ऐड किए हैं तो हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस हमें इसे पाँच मिनट तक पकाना है। हमने इसे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लिया और हमारा जो रगड़ा है वो बनकर तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसमें दो टेबलस्पून जितना हरा धनिया ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें पूरी को सर्व करके उसकी असेंबलिंग करनी है। तो एक सर्विंग प्लेट में हमने जो पूरी बनाई है उसे एक एक करके रखेंगे। अब हमने स्टफिंग के लिए जो रगड़ा बनाया है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके पूरी पे ऐड करते जाएंगे। अब हमने जो कोकम की चटनी बनाई है उसे ऐड करेंगे। अब हमने जो छोटी हरी मिर्च की ग्रीन चटनी बनाई है उसे हम इस पर ऐड करेंगे। जितना आप तीखा खा सकते हैं उस हिसाब से आप इसे पूरी पर ऐड कीजिएगा। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने जो लाल मिर्च की तरी बनाकर रखी है उसे भी इस पर थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। अब इसे क्रंचीनेस देने के लिए लहसुन की सेव ऐड कर सकते हैं या तो फिर पापड़ी भी ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर दोनों का इस्तेमाल करेंगे। सेव और पापड़ी दोनों का इस्तेमाल ना करना चाहें तो आप यहाँ पर कोई सी भी चिप्स ऐड कर सकते हैं। आपको कितना क्रंची पसंद है उस हिसाब से आप इसमें सेव या तो फिर पापड़ी ऐड कर लें। और लास्ट में हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो प्याज को हमने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है। अगर आप यहाँ पर प्याज ऐड ना करना चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर रेगुलर aloo puri बनाई है और उसी तरीके से हमने एक प्लेट और बनाई है। इसमें हमने प्याज ऐड नहीं की। इसमें हम चीज़ ग्रेट करेंगे, यानी कि हम इसकी चीज़ aloo puri बनाएंगे। वैसे तो ये डिश बहुत मज़ेदार है, लेकिन जब आप इसे चीज़ के साथ सर्व करेंगे तो इसका जायका और भी बढ़ जाएगा। और लास्ट में हम इस पर चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे। देखिए, चाट मसाला ऐड करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। Most popular Surti street food Randeri aloo puri की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और इस रेसिपी को ट्राई करके हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।